इरान से खबर आई थी कि इरानी राश्पती इबराहिम रैसी के हेलिकॉप्टर की हार्ड लेंडिंग हुई है। रैसी समेर सभी नौ अधिकारियों की म्रत्यू की घोशना कर दी। लेकिन इस पूरे घटना करम ने मिडिलीस्ट को हिला कर रख दिया। कई लोगों ने आरोप लगाया कि कहीं इरानी कमांडर कासिम सुलिमानी की तरहा रैसी की हत्या तो नहीं कर दी गई। और अब इसको लेकर न्यू जजनसी पॉलिटिको ने एक ऐसा खुलासा किया है जो बेहद ही संसनी खेज है। दरसल पॉलिटिको ने अपनी एक रिपोर्ट में बताया कि शुरुवाती तोर पर ऐसी रिपोर्ट्स आई थी कि रैसी की मौत को लेकर अमेरिकी अधिकारियों को डर सता रहा था कि कहीं इस घटना से तीसरा विश्व युद्ध न च्छड़ जाए। क्योंकि अमेरिकी अधिकारियों को चिंता थी कि कहीं रैसी के हलिकॉप्टर क्रैश का इलजाम इरान, अमेरिका या इसराइल पर न लगा दे। हालकि इरान की न्यूज अजंसी I.R.N.A का कहना है कि राइसी का हेलिकॉप्टर तक्नी की खराअबी की वज़ہ से क्रैश हुआ था जब की राहत बचावकार ने खराअब मौसम, कोहरा और बारिश की वज़ہ से प्रभावित हुआ था और जब राइसी का हेलिकॉप्टर क्रेश हुआ था तो उस वक्त अमेरिका बेहद ही चोकनना हो गया था और वो इस पूरे घटना क्रम पर करीब से नजर बनाए हुए था कि एरान राइसी की मौद को लेकर कैसे प्रतिक्रिया देता है न्यू जजजन्सी पॉलिटिकों के मुताबेक अमेरिकी अधिकारी इस बात का इंतजार कर रहे थे कि क्या एरान इसराइल या अमेरिका पर हेलिकॉप्टर को क्रेश कराने का आरोप लगाएगा हालकि उस वक्त इसका कोई संकेत नहीं मिला था। हालकि राइसी की मौद को लेकर अमेरिकी रक्षा मंत्री लॉइड ऑस्टिन ने साफ कर दिया है कि अमेरिका का इस हाथ़से से कोई लेना देना नहीं है। इरान के साथ संबंध खराब होने के बावजूद अमेरिका ने राइसी की मौत को लेकर आधिकारिक रूप से शद्धानजली प्रकट की थी और सर्च आपरेशन में इरान की मदद का हाथ भी भड़ाया था हाला कि इसराइल के विपक्षी नेताओं ने साफ कह दिया था कि वो राइसी की मौत पर एक बून आसू नहीं बहाएंगे बड़ी बात यह है कि पिछले महीने ही सीरिया में इरानी दूतावास पर एक हवाई हमले में इरानी सेना की कुछ स्फोर्स के कमांडर मौम्मद जाहेदी और उनके डिप्टी कमांडर मारे गए थे इरान ने इस हमले का आरोप इसराइल पर लगाया था और अब जब राइसी का हेलिकॉप्टर क्रैश हुआ तो इसको लेकर भी ऐसे कयास लगाय जा रहे थे कि कहीं इस घटना में इसराइल या अमेरिका का हाथ तो नहीं है झाल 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 झाल